Hello friends, welcome to our channel Jharkhand Pariksha. Students, आज थर्ड ऑफ June है और आज से झारखंड से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उन सभी पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। और अंत में मैं आपसे दो क्विज क्वेश्चंस भी पूछने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। अगर डिटेल में पता हो तो डिटेल में आंसर करें, ठीक है। पहला क्विज क्वेश्चन तो आपका Jharkhand current affairs से ही रिलेटेड होगा और दूसरा क्विज क्वेश्चन आपका झारखंड जीएस से रिलेटेड होगा, ताकि मेरा मानना है आप दोनों का जो है ना करंट अफेयर्स और जीएस दोनों साथ में रिविजन होते रहें। अब इसमें एक चीज़ और बता दूं, जहां पर आपने झारखंड का इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र वाला जहां पर आपने नोट्स बनाया हुआ है ना, वहां पर आज आप जहां पर आपने फिशरीज प्रोडक्शन के बारे में लिखा होगा, वेरियस इंडस्ट्रीज़ के बारे में लिखा होगा, वहां पर आप एस्ट्रिक मार्क करके आज लिख लेंगे जो भी मैं आपको मिल्क प्रोडक्शन के बारे में बताने जा रहा हूँ। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट एंड फिगर्स है जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये फैक्ट एंड फिगर्स इस लिहाज से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, पढ़ना होता है, क्योंकि आपका फर्स्ट ऑफ June अभी हाल ही में बीता है और वहाँ पर आपका उस दिन को मनाया जाता है नेशनल मिल्क डे के रूप में। इस लिहाज से जो भी झारखंड में मिल्क प्रोडक्शन को लेकर जो जो भी इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं, जो जो टारगेट सेट किया गया है और कितना अचीव किया गया है, इन सभी बात को आपको पता होना चाहिए। इस कारण से यहाँ पे दो अलग क्वेश्चन मैंने इसके लिए फ्रेम करा और दोनों में हम लोग इसके बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं, चलें। फर्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कितने से कितने कितने कक्षाओं के बच्चों के किताबों के होम डिलीवरी का निर्णय लिया गया है? तो ये डिसीजन लिया गया है झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, क्लासेस वन टू टेंथ तक के स्टूडेंट्स की जो बुक्स हैं वो आपका होम डिलीवरी किया जाएगा। एक्चुअली इसे ना अप्रैल मंथ में स्टार्ट किया जाना था, लेकिन उस समय चूंकि लॉकडाउन का सिनारियो चल रहा था, इस कारण से इसे उस समय स्टेप नहीं लिया जा सका ये। और ये स्टेप इसलिए लिया गया है क्योंकि लॉकडाउन है, डिजिटल कॉन्टेंट का कंटेंट के माध्यम से कितने लोगों तक पहुँच पा रहा होगा आप भली भांति वाकिफ है इस चीज़ से, क्योंकि झारखंड में क्या है मेजोरिटी आपका जो है रूरल एरियाज़ में है, स्मार्टफोन्स अभी भी ना के बराबर ही हैं, तो इस कारण से ये डिसीजन लिया गया सरकार के द्वारा। और इसमें क्या है आपका वो स्टेप आगे पॉइंट में लिखा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से ये फॉर्मुलेट किया गया इसे। फर्स्ट पॉइंट है, झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की किताबों की होम डिलीवरी की, की, की जाएगी। पहले से टेंथ क्लास तक के स्टूडेंट्स को सत्र इक्कीस बाईस की किताबों उनके घरे तक घरों तक पहुंचाए जाएंगे। स्कूली शिक्षा विभाग को गृह कारा व आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से इसके लिए मंजूरी प्रदान की गई है। तो ये विभाग आप जान लेंगे तो आगे में इसे, क्योंकि झारखंड का ना एक एक डिपार्टमेंट्स का क्या क्या काम रहता है और कहाँ से क्या डिसीजन के लिए मंजूरी ली जाती है, ये सब आपको पता होना चाहिए। एक ऑफिसर ग्रेड लेवल के एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, इस कारण से बोल रहा हूँ। झारखंड के लगभग 40 लाख बच्चों को निःशुल्क किताब मुहैया कराई जाएंगी। लॉकडाउन के कारण पढ़ाई बाधित ना हो और बच्चों को किसी प्रकार की परेशानी ना हो, इसके लिए किताब उनके घर तक पहुंचाने का निर्णय लिया गया है। किताबों को छपवाने से लेकर जिला तक पहुंचाने की जिम्मेदारी राज्य शिक्षा परियोजना निदेशक की होती है। एक और पोस्ट आपको पता लग रहा होगा, राज्य शिक्षा परियोजना निदेशक जिले से प्रखंड तक किताब जिला शिक्षा पदाधिकारी के देखरेख में पहुंचती है। दूसरा पोस्ट, किताब जिला शिक्षा पदाधिकारी। वहाँ से स्कूल आने आने जाने तक, आने के बाद स्कूल प्रबंधन समिति यानी कि SMC, school monitoring committee English में अगर कहा जाए तो इसे इसे मशवरा के बाद इसे बच्चों तक पहुंचाया जाता है। तो यहाँ पे तीन बॉडीज़ की मदद से इसे जो है इस पुस्तक को होम डिलीवरी डिलीवरी करने का निर्णय लिया गया। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। सेकंड क्वेश्चन रिपोर्ट वाला क्वेश्चन है, थोड़ा फैक्ट फिगर ज़्यादा होगा, बोर मत होइएगा, समझने की कोशिश करिएगा। आईसीएमआर के रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के किस जिले में सबसे कम डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर के मरीज मिले हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Sahebganj. ICMR के द्वारा जो है टोटल आपके 22 राज्यों में ये सर्वे कराया गया था और इसके बाद ही आप लोग एक कंक्लूसिव एविडेंस पे हम लोगों ने पहुंचा है कि कहाँ पर क्या स्थिति है रूरल एरियाज़ में खास तौर, क्योंकि वहाँ पर अभी भी वैक्सीनेशन लगाने से लोग डर रहे हैं। इस कारण से आईसीएमआर ने ये सर्वे कराया था ताकि मैक्सिमम रीच बढ़ाया जा सके, उन्हें अवेयर किया जा सके। एक एक करके सारे पॉइंट को देख लेते हैं। Sugar and blood pressure patients in India as per ICMR report. ICMR का फुल फॉर्म पता होगा, Indian Council of Medical Medical Research. Sero survey जब हम लोगों ने पढ़ा है, दोनों पढ़ लिया हम लोगों ने, part one part two sero survey का, तो दोनों में हम लोगों ने आईसीएमआर का जिक्र किया हुआ था। उसमें आईसीएमआर ने अब तक देश के 22 राज्यों में डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर के मरीजों का आंकड़ा तैयार किया है। इसके मुताबिक शहरी क्षेत्र में 15 से 20 फीसदी लोगों को डायबिटीज़ और बीपी है। वहीं ग्रामीण इलाके में साढ़े तीन तीन दशमलव पाँच शून्य से लेकर दस दशमलव पाँच शून्य फीसदी लोग डायबिटीज़ और बीपी के शिकार हैं। तो देख रहे हैं कितना डिफरेंस हो जा रहा है। क्यों डिफरेंस हो रहा है? क्योंकि ग्रामीण इलाके में लोग क्या है ना कि कास्ट में ज़्यादा कम डिपेंडेंट रहते हैं, खूब काम करते हैं, खेत खलिहान में काम चलता है, मतलब फिजिकल वर्क बहुत ज़्यादा होता है। तो जाहिर सी बात है ना, जहाँ पे फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा होगी वहाँ के लोग कम बीमार पड़ेंगे और यही आपका जो है ये डेटा भी दर्शा रहा है। तो इनफैक्ट जो हम लोग एज्यूम करते हैं वो आपका फैक्चुअल वे में भी ट्रू रहता है when it comes to comparison. Jharkhand के ग्रामीण इलाकों में इन दोनों बीमारियों से महज 1.1 फीसदी मरीज ही मिले, जो काफ़ी कम है। बहुत अच्छी बात है। झारखंड की ग्रामीण इलाकों की बात की जाए तो काफ़ी हेल्थ एंड फिट हम रूरल बैकग्राउंड है झारखंड का। झारखंड के ग्रामीण इलाकों में एसिम्प्टोमेटिक कोरोना संक्रमितों की जांच हो रही है। 25 मई से जो आपका हर घर जांच अभियान के बारे में मैंने आपको बताया है ना, वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। 25 मई से शुरू किए गए अभियान में 30 मई तक जो है अट्ठाईस लाख इक्कीस हज़ार छः सौ पैंसठ घरों की जाँच की जा चुकी है और इसी का बेसिस पे ये वाला डेटा आपका निकल के आया है। अब थोड़ा झारखंड में देख लें कि आईसीएमआर की रिपोर्ट क्या कहती है। रांची जिला में जिला वाइज थोड़ा समझेंगे। रांची जिला के ग्रामीण डायबिटीज़ व ब्लड प्रेशर की बीमारी से सबसे ज़्यादा पीड़ित हैं। स्क्रीनिंग में रांची के 7,118 ग्रामीणों में डायबिटीज़ व seven hundred one hundred seven thousand one hundred three ग्रामीणों में ब्लड प्रेशर की पुष्टि हुई है।
इसके बाद आपका आता है पलामू। पलामू में 6,120 लोग शुगर, वो आ, उसके बाद आपका हो गया five hundred five thousand three hundred eighty seven लोग ब्लड प्रेशर से पीड़ित हैं। पूर्वी सिंहभूम की बात की जाए तो डायबिटीज़ से 4538 और ब्लड प्रेशर से 4750 पेशेंट्स है। सिमडेगा में सबसे कम 425 डायबिटीज़ और 427 ब्लड प्रेशर के मरीज़ मिले हैं। तो जो नेशनल लेवल पे अप्लाई होता है वही चीज़ आपका स्टेट लेवल में भी अप्लाई हो रहा है। जहाँ पर आपका रूरल बैकग्राउंड सबसे ज़्यादा है वहाँ पर आपका सबसे कम मरीज़ मिल रहे हैं, और जहाँ पर आपका जो सिटी जो अर्बनाइजेशन कह लीजिए वो सबसे ज़्यादा हुआ है वहाँ पर सबसे ज़्यादा मरीज़ मिल रहे हैं डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर के। एग्जाम्पल के लिए आप खुद देख लें, पहला नंबर पर रांची, दूसरा पे पलामू, तीसरा नंबर पर पूर्वी सिंहभूम। और कम की बात की जाए तो सिमडेगा हो गया, दूसरा नंबर पर आपका आ जाएगा गिरिडीह। गिरिडीह पता है ना, जहाँ पे सबसे ज़्यादा रूरल पॉपुलेशन है सेंसस 2011 के अनुसार। सेंसस तो ना एकदम रट के घोट के पी जाइए एकदम, कहने का मतलब है मेरा। कोई भी डेटा सेंसस से आए ना तो छूटना ही नहीं चाहिए। 2011 के डेटा कितना बार रिवीजन कर चुके होंगे अभी तक, और इससे अगर क्वेश्चन पूछ ले और गलती कर देंगे ना तो बहुत अफसोस होगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, दूध उत्पादन में देश भर में झारखंड का कौन सा स्थान है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, sixteen stand करता है झारखंड पूरे नेशन वाइड में। एक एक करके सारे पॉइंट को हम लोग देख लेते हैं। एक जून को वर्ल्ड मिल्क डे यानी कि विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। किनके याद में मनाया जाता है ये भी आप कमेंट करें। इसका उद्देश्य दूध उत्पादन को बढ़ावा देना और जन जन तक प्रचार प्रसार करना है। सर्वप्रथम यानी सबसे पहली बार कब मनाया गया था? एक जून 2001 को, और तभी से इसे लगातार मनाया मनाया जा रहा है। भारत में कुल दूध उत्पादन है आपका one hundred hundred and eighty seven point seven five metric ton, जो प्रति व्यक्ति है 394 ग्राम पर डे। इसे आप याद रखेंगे, 394 ग्राम पर डे, लीटर नहीं लिखना है अपने मन से, ये ग्राम में इसे मेजर किया गया था। दूध उत्पादन में देश भर में झारखंड का सिक्सटीन पोजीशन है। यहाँ प्रति व्यक्ति जो है 172 ग्राम दूध उपलब्ध, जो राष्ट्रीय स्तर से बहुत कम है। नेशनल लेवल पे कितना है? 394, और स्टेट लेवल पे कितना आ रहा है? 172 ग्राम। तो देख रहे हैं ना डिफरेंस कितना, लगभग आधा से भी कम हो रहा है, ठीक है ना। चलिए, झारखंड में पाँच लाख लीटर दूध की आवश्यकता है। झारखंड मिल्क फेडरेशन मेधा डेयरी लगभग 1.25 लाख लीटर दूध की आपूर्ति करता है, बाकी 3.77 लाख लीटर दूध देश के अन्य राज्यों से प्राप्त करता है। तो इस पॉइंट से आप क्या समझ सकते हैं, क्या इंटरप्रेट कर पा रहे हैं? इंटरप्रिटेशन इन्फ्लुएंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जिससे आप यही इंटरप्रेट कर पा रहे हैं कि झारखंड अभी भी दूध मिल्क के फील्ड में या सेक्टर में अभी भी इंडिपेंडेंट नहीं है, सेल्फ इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट इन अदर स्टेट्स है। तो अब सेल्फ इंडिपेंडेंट नहीं है तो इसे क्या किया जाए कि इंडिपेंडेंसी बढ़े। तो इसी का आउटकम जो आप इतना जो पढ़े हैं ना कि यहाँ पर डेयरी प्रोडक्ट लगाया जा रहा है रांची में, मिल्क प्रोडक्शन प्लांट्स लगाया जा रहा है, मिल्क प्रोडक्ट्स फर्निशिंग प्लांट्स लगाया जा रहा है, तो ये सब इसी का आउटकम रहता है और इसी को बेसिस मानते हुए आपका बजट फॉर्मुलेट किया जाता है। बजट का बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ऐसे ही नहीं रहता है कि किसी जिला में कुछ भी मन किया तो दे दिया गया। थोड़ा बहुत तो बेसिक पॉलिटिक्स चलता है, लेकिन इतना भी नहीं चलता, एक बेसिक थ्रू पॉइंट्स के थ्रू जाया जाता है, डेटा के थ्रू जाया जाता है जाया जाता है। उम्मीद करते हैं आप समझ रहे होंगे। आप थोड़ा सा रिकैप कर लें जो आपका बजट में मेंशन है।
राज्य सरकार और मिल्क फेडरेशन मिलकर राज्य में तीन प्लांट शुरू करने जा रहे हैं। कहाँ कहाँ पर है ये इंपॉर्टेंट है, साहेबगंज, सारठ यानी कि आपका देवघर वाला एरिया और पलामू, इन तीनों ही जगहों में आपका पचास पचास हज़ार लीटर दूध का प्रोसेसिंग प्लांट लगने जा रहा है। दूध का प्रोसेसिंग प्लांट आगे वाले नेक्स्ट वाले में हम लोग इसके बारे में और डिटेल में पढ़ने वाले हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, देखिए एक ही में अगर डाल देता ना तो फिर आप बोर हो जाते, बोलते कि सर कितना एक्सप्लेन करते हैं। ज़रूरत है भाई, आप समझने की कोशिश करें, ये सब आपको आएगा समझ में जब आप मेंस के लिए तैयारी कर रहे होंगे इकोनॉमिक्स का। वित्त वर्ष 2021-22 के लिए दूध उत्पादन को कितने लाख मीट्रिक टन कर लक्ष्य, लक्ष्य, लक्ष्य रखने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, यानी एक टारगेट जो दिया गया है बजट में, बजट वाला क्वेश्चन हो गया, तो ये जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, 29.13 lakh metric ton milk production का लक्ष्य रखा गया है एफ वाई आपका 21-22 के लिए। अब थोड़ा सा पॉइंट वाइज समझ लिए, और जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर मैं बोलने जा रहा हूँ वो आपका अनाउंसमेंट या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराया गया है बादल पत्रलेख जी के द्वारा on occasion of national milk day. तो पहला है, राज्य में तीस हज़ार मवेशी पालकों को केसीसी से जोड़ने का निर्णय लिया गया है। इसके बाद है आपका ये वाला थोड़ा सा मुझे इंपॉर्टेंट लगा, ग्रामीण दूध उत्पादकों द्वारा झारखंड मिल्क फेडरेशन को आपूर्ति किए गए दूध के लिए एक रुपये प्रति लीटर के दर से प्रोत्साहन राशि दिए जाने की योजना है। अब कितना प्रोत्साहन राशि होगा ये तो जब डिटेल आएगा तब आपको पता लग जाएगा। अब ये तो मैंने आपको बता दिया पलामू, साहेबगंज, सारठ के बारे में, ठीक है। अब गिरिडीह जमशेदपुर में भी नया प्लांट खोला जाएगा। अब रांची में है आपका milk powder plant, milk processing plant आपका अलग हो गया, प्रोडक्शन अलग हो गया, मिल्क पाउडर प्लांट अलग हो गया। अगर मिल्क पाउडर पूछ ले तो कहाँ क्या आंसर करेंगे, रांची। अब यहाँ पर अगर डेयरी प्लांट पूछ ले तो पलामू, साहेबगंज, सारठ हो गया और गिरिडीह जमशेदपुर में नया प्लांट। उम्मीद करते हैं सारा कॉन्सेप्ट आपको समझ आ रहा होगा। अब थोड़ा सा इकोनॉमिक्स भी समझ लें। अलग राज्य बनने के बाद झारखंड में 2001 में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन छियानवे ग्राम दूध उपलब्ध था। इस समय जो है आपका 190 ग्राम आसपास, जो कि हम लोगों ने डिस्कशन करा। अब नया लक्ष्य जो है आपका 210 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध उपलब्ध कराना है। इसके लिए दूध उत्पादन को चालू वित्त वर्ष के दौरान 29.13 लाख मीट्रिक टन का उत्पादन करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपको सभी अच्छा, सारा क्वेश्चन अच्छे से समझ आ रहा होगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, 1 जून को किस कॉलेज की पत्रिका कल्पतरु का लोकार्पण किया गया है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा रांची स्थित डोरंडा कॉलेज का ये आपका पत्रिका है और इसका लोकार्पण किया गया है रांची यूनिवर्सिटी के कुलपति कामिनी कुमार के द्वारा। रमेश पांडे पहले थे, अब चेंज होकर कामिनी कुमार हो गई हैं। एक एक करके पॉइंट को देख लो, इसमें कुछ एक्सप्लेनेशन है ही नहीं। 1 जून को लोकार्पण किया गया, डॉक्टर कामिनी कुमार के द्वारा किया गया और डोरंडा कॉलेज की पत्रिका है कल्पतरु। अब थोड़ा हम लोग प्रीवियस कुछ क्वेश्चन को डिस्कशन कर लें।
Current affairs वाला क्वेश्चन था, देश भर के 112 आकांक्षी जिलों में सरकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रामगढ़। आप में से मैक्सिमम ने इसका करेक्ट आंसर दिया, कॉन्ग्रेचुलेशन, स्पीड बनाए रखें। देखिए यहाँ पर आप कैटेगरी याद रखेंगे, implementation of governmental plans different different categories में, क्योंकि पांच तरह के कैटेगरीज में रैंकिंग जारी की जाती है। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की बात की जाए नीति आयोग के द्वारा, तो ये पांचों में अलग अलग रैंकिंग होता है और ये हर मंथ वाइज आता है। तो जो ये चूंकि ये मंथ वाइज नहीं था, इस कारण से मैंने इसे डाला। आप मंथ वाइज याद करने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि अगर याद करेंगे ना तो काफ़ी कंफ्यूज हो जाएंगे। बारह महीना में बारह अलग अलग रेटिंग, पाँच पाँच अलग अलग कैटेगरी में कितना याद रख पाएंगे। इसीलिए जो आपका ईयरली वाइज निकलता है उसे कम से कम याद रखने की कोशिश करेंगे इसमें। अब यहाँ पे मैंने डिटेल में लिख दिया है। अब यहाँ पर क्या झारखंड रामगढ़ के अलावा कौन कौन से था इसे याद रखिए। दुमका जो था आपका चौथा और साहिबगंज जो था आपका पांचवा स्थान पर था। और अगर देश की बात की जाए तो कारगिल का यादगीर जिला दूसरा और महाराष्ट्र का गिर चौड़ौली जिला जो है आपका तीसरे स्थान पर था। ठीक है, अब यहाँ पर जो है पांच कैटेगरी, चलिए इसमें इतना कुछ है नहीं जानने को। टेंथ क्वेश्चन था आपका, तिलका मांझी को कहाँ फांसी दी गई थी? भागलपुर में। आप में से मैक्सिमम ने करेक्ट आंसर किया और बहुत ने डिटेल में भी लिखा, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और इन्हें किन किस किस पेड़ से लटका कर फांसी दी गई थी? वो आपका था बरगद। ठीक है, चलिए आज के लिए आपका क्विज क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले से उत्तर पाषाण काल के अवशेष मिले हैं? एक ही जगह है जहां से इस प्रकार के एविडेंस लगातार मिल मिल रहे हैं और अभी भी मिल रहे हैं। आपके ऑप्शन है रांची, सिमडेगा, हजारीबाग, लातेहार। आंसर कमेंट करें। बारहवां क्वेश्चन है जीएस वाला, सोनाथ शुद्ध संथाल समाज उन्नीस सौ इकहत्तर की स्थापना किनके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है सूर्य सिंह बेसरा, शिबू सोरेन, दुर्गा सोरेन या फिर ऑप्शन नंबर डी चमरा लिंडा। अपने आंसर को कमेंट करें। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.